सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? और उम्मीद करता हूँ शानदार होंगे, जानदार होंगे। आज मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ क्लास 12th का एक और चैप्टर जिसका नाम है द लास्ट लेसन। ठीक है, द लास्ट लेसन जो है क्लास 12th का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस पे आज इसकी हम समरी देखेंगे, लाइन बाय लाइन देखेंगे, हर एक चीज को गौर समझेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ये जो एक कहानी है एक ऐसे लड़के की है जो स्कूल जाना नहीं चाहता, फ्रेंच उसको बिल्कुल भी नहीं आती और उसके टीचर जो हैं वो लास्ट लेसन मतलब लास्ट बार फ्रेंच पढ़ाने वाले हैं। ठीक है, सो ऐसे लड़के की कहानी बताने वाला हूं जो आपको बहुत ही मजा आएगा उसको कहानी को पढ़ के। ठीक है, और वो लड़का जो जो पढ़ने में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है फ्रेंच को, वो लास्ट क्लास को बहुत इंटरेस्टिंग से पढ़ता है और उसको ऐसा लगता है कि मैंने ना पढ़ करके गलती की है। ठीक है, तो ये चीज़ है, इस पूरी क्लास को आज हम देखेंगे। गुड इवनिंग सभी को, नमस्कार। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को डियर स्टूडेंट्स। तो चलते हैं सबसे पहले ओरिजिनल टेक्स्ट पे, तो फिर पढ़ने का आनंद डबल हो जाएगा। ठीक है, सो मैं आप लोग को बता दूं कि ये जो क्लास है लास्ट लेसन, ये समरी हम देख रहे हैं, लाइन बाय लाइन देख रहे हैं। ठीक है, तो इस इस कहानी को जो सबसे पहले मैं बता दूं लिखा किसने है, तो अल्फोंस डॉडेट ने लिखा है। ठीक है, अल्फोंस डॉडेट ने इसको लिखा है। ठीक है, वो एक फ्रांस के हैं। ठीक है, और इसमें एक्चुअली जो कहानी है वो मैं थोड़ा सा उसका बैकग्राउंड बता देता हूँ कि पर्सिया की जो सेना है ना, उसने फ्रांस पर आक्रमण कर दिया है और इस आक्रमण में जर्मनी ने उसका बहुत साथ दिया है फ्रांस का। ठीक है, और इसी कारण से फ्रांस जो है जर्मनी ने जो है पर्सिया का बहुत साथ दिया है। ठीक है, और जो पर्सिया है, जो पर्सिया देश है, उसने फ्रांस को हरा दिया है युद्ध में। ठीक है, और उसके दो उसके दो शहर या दो डिस्ट्रिक्ट पे मैं कह सकता हूँ अल्सेस और लॉरेन पे अधिकार कर लिया है। ठीक है, यहाँ से पूरी कहानी शुरू होती है और यहाँ पे क्या होता है, युद्ध चल ही रहा, युद्ध जो है वो चल रहा था, दो जगह पे, दो जिलों पे कब्जा भी हो गया होता है। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ एक फ्रांस एक फ्रांस फ्रेंच फ्रेंच बॉय फ्रांज की कहानी। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं लाइन बाय लाइन। सबसे पहले मैं बता दूं, the story is narrated by a French boy Franz. मतलब ये जो स्टोरी है इसको कौन नरेट कर रहा है, तो भैया एक फ्रांज नाम का लड़का जो फ्रांस का है वो नरेट कर रहा है। ठीक है, और he is a he is lazy, ठीक है, he is lazy but sensitive, likes to play. ठीक है, तो ही इज लेजी मतलब वो क्या है, एक तो लेजी लड़का है, ठीक है, मतलब आ, बहुत ही आ, क्या कहते हैं आलसी टाइप का है, और सेंसिटिव लाइक टू प्ले, लेकिन खेलने पर उसका जो है ना मन बहुत लगता है, खेलने पे उसको बढ़िया उसका उसको मजा आता है। ठीक है, तो ये चीज आप लोग को मैं बता दूं। ठीक है, इसके बाद क्या है, कि आ, मैं आप लोग को बता दूं कि ही डिसलाइक स्टडी फ्रेंच, और वो डिस मतलब फ्रेंच पढ़ना बिल्कुल पसंद नहीं करता, and hate his teacher mister Hamel, ठीक है, एम हैमेल, मतलब उनके जो एक टीचर हैं हैमेल, जो एक्चुअली फ्रेंच पढ़ाते हैं, तो ऐसे टीचर को वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है, ठीक है। आगे मैं आप लोग को बताता हूं इसकी और कहानी। After overpowering their districts of Alsace and Lorraine in France, Berlin has ordered that German language instead of French be taught in in the school he, uh, school there, ठीक है। तो यहाँ पे वो बताते क्या हैं, after overpowering their district, मतलब जैसे ही वहां पे पर्सिया का कब्जा हो जाता है, कहाँ पे, एल, एल्सेस और लॉरेन, ये दो डिस्ट्रिक्ट हैं, ठीक है, एल्सेस और लॉरेन जो है वो दो डिस्ट्रिक्ट हैं जो फ्रांस के थे, जो अब किसके कब्जे में हैं, जो अब कब्जे में है किसके, पर्सिया के, पर्सिया सैनिकों के। और चूंकि पर्सिया की जो सहायता की है वो जर्मनी ने की है, ठीक है, तो बर्लिन जो है जर्मनी की राजधानी है, उसने ऑर्डर दिया है कि भैया यहाँ पे अब फ्रेंच भाषा नहीं पढ़ाई जाएगी इन दो जिलों में, यहाँ पे अब क्या पढ़ाया जाएगा, यहाँ पे जर्मन भाषा को पढ़ाया जाएगा स्कूल में, ठीक है। अब जो भी टीचर जो फ्रेंच पढ़ा रहे थे वहां के स्कूलों में, उनको भैया आज से क्लास अब नहीं लेनी है, मतलब आज उनकी सबकी क्या है, लास्ट क्लास है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, it is the last last day of their French teacher M Hamel who has been there for forty years, ठीक है। अब यहाँ पे जो जो हमारे फ्रेंच जो टीचर हैं या फ्रांस के जो फ्रेंच टीचर हैं एम हैमेल, ठीक है, वो जो है वो इस स्कूल में लगभग 40 साल से लगभग पढ़ा रहे हैं और 40 साल के 40 साल के दौरान उनका आज ये लास्ट लेसन है, क्योंकि आज के बाद वो नहीं पढ़ाएंगे फ्रेंच, क्योंकि उस जगह पे फ्रेंच पढ़ाने के लिए मना कर दिया गया है पर्सियाई सैनिक द्वारा, ठीक है। He is full of grief, nostalgia and patriotism, ठीक है। तो वो जो व्यक्ति हैं वो कैसे हैं, मतलब जो हमारे जो टीचर हैं वो कैसे हैं, तो भैया वो एकदम कहना चाहिए कि जो कड़ी मेहनत करने वाले लोग होते हैं ना, कड़ी मेहनत करने वाले, वो क्या है, वो अब यहाँ पे क्या है, दुखी हैं थोड़ा सा, ठीक है, ग्रीफ दुखी हैं और दुखी हैं, नॉस्टैल्जिया हैं और पेट्रोलिज्म मतलब देशभक्ति में एकदम डूबे हुए व्यक्ति हैं, ठीक है। उनको ये लगता है कि अगर यहाँ पे फ्रेंच पढ़ाना बंद हो जाएगी तो निश्चित तौर पे जो छोटे-छोटे बच्चे हैं ना वो जाके अपनी मातृभाषा भूल जाएंगे और ये जो देश है, जो फ्रेंच का जो एक छोटा सा दो जिले हैं, ये जिस जर्मनी कब्जे में चले गए हैं तो वो हमेशा के लिए जर्मनी के कब्जे में चले जाएंगे। अगर वो फ्रेंच बोलते रहे तो आज़ाद फ्रेंच हो जाएगा, मतलब ये दो जिले जो हैं वो फ्रांस में फिर से मिल जाएंगे और क्या हो जाए, आज़ाद हो जाएंगे, ठीक है। As a mark of respect to his hard work the village man also attend his last lesson, ठीक है। As a mark of respect मतलब यहाँ पे रिस्पेक्ट के कारण टू his hard work.
मतलब एक रिस्पेक्ट होती है ना, मतलब आ, काम करने की, तो वो जो रिस्पेक्ट है उनके हार्ड वर्क की, the village man also attend his last lesson, मतलब उन्होंने जितना पढ़ाया है, जितना हार्ड वर्क किया है, उनको thanks करने के लिए जो गांव के जो ओल्ड मैन है ना, विलेज मैन है ना, वो भी लास्ट लेसन अटेंड करने के लिए आए हैं और पीछे की ब्रांच में बैठे हुए हैं, ठीक है। तो आगे चलते हैं। They are sad, they are sad as they did not learn their mother tongue French in their childhood, ठीक है। तो वो बोलते हैं अगर आप लोग फ्रेंच नहीं सीखते हो या जो आपकी मदर टंग है चाइल्डहुड में, तो निश्चित तौर पे वो क्या है, एक, एक मतलब उससे क्या होता है, अपना नुकसान ही होता है, ठीक है। यहाँ बताएंगे, देखिए आगे, French is, Franz is shocked to know that it his last lesson as he does not know French. अब मैं आप लोग को यहाँ पे थोड़ी सी कहानी बताता हूँ। ये जो फ्रांज नामक लड़का है ये हर सुबह की तरह जगता है, लेट जगता है, ठीक है। अब ये सोचता है कि इसके आज स्कूल में ना एक चैप्टर पढ़ाया जाना है, ठीक है, पार्टिसिपल का, ठीक है। और उसको पार्टिसिपल को पूछने के लिए जो हमारे आ, मास्टर हैं, टीचर हैं, जिनका नाम हैमल मैंने बताया था, वो पूछेंगे इससे। तो फ्रांस सोचता है कि आज मैं स्कूल ना जा करके मैं बंक मार देता हूँ, ठीक है। तो ये स्कूल घर से स्कूल के लिए निकलता है, लेकिन इसके दिमाग में, माइंड में ये चलता है कि मैं स्कूल आज नहीं जाता हूँ क्योंकि इतना सुंदर मौसम है यार, इतना ब्राइट मौसम है, तो चलो ऐसा ना करें कि कहीं थोड़ा जंगल वंगल टाइप का घूम आए या जंगल किनारे देख आए। अच्छा, वो जाता रहता है तो उसको समझ में आता है कि जंगल किनारे तो जो पर्सियन सैनिक है उनकी ड्रिल हो रही है, ड्रिल मतलब परेड हो रही है, ठीक है। तो वो परेड को भी सुनता है और उसके बाद वो क्या होता है कि उसके इंस्टेंट मन में आता है चलो हो गया, घूम लेते हैं स्कूल, क्या दिक्कत है। तो जब वो स्कूल जा रहा होता है तो वहां पे स्कूल जाते समय एक टाउन हॉल नाम की जगह मिलती है जहां पे बहुत भीड़ थी। टाउन हॉल में एक्चुअली होता क्या है कि टाउन हॉल नाम की जो जगह है वहां पे लोग जितने शुभ और अशुभ समाचार है ना वो टाउन हॉल के बुलेटिन बोर्ड पे लगते हैं। जैसे कि जो ये दो शहर हैं जिनका मैंने अभी आपको नाम बताया था, वो एस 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 अल्सेस और लॉरेन, ये दोनों शहर जो है फ्रांस के कब्जे से हट गए हैं। ये किसके कब्जे में चले गए हैं भैया? पर्सियन सैनिक और बर्लिन के कब्जे में, मतलब जर्मनी कब्जे में चले गए हैं। ऐसी दुख भरी कहानी और भी, जैसे कि हमारे सैनिक ये हार गए, हमारे सैनिक ये जीत गए, ऐसी कहानी सब टाउन हॉल में मिलती है। तो उसको लगता है कि आज फिर से कोई बड़ी कहानी हो गई, इसीलिए यहाँ पे जो है भीड़ बहुत सारी लगी है, ठीक है। तो वो ऐसा सोचता है और धीरे धीरे क्या होता है भैया, वो आगे बढ़ता है, ठीक है। अब वो स्कूल पहुंचता है, स्कूल पहुंचता है, जब वो स्कूल पहुंचता है तो देखता है कि आ, मतलब स्कूल में आज पूरी शांति फैली हुई है। मतलब जैसे हमेशा जब स्कूल जाता था तो बच्चों के ब्रेंचों की आवाज़ आती थी, बच्चों के बोलने की आवाज़ आती थी कि कोई पढ़ रहा है, कोई चिल्ला रहा चिल्ला रहा है, ऐसी कोई आवाज़ आती थी जो आज बिल्कुल भी नहीं है। मतलब एकदम से चेंज उसको फील होता है वहां पे, ठीक है। और जब वो स्कूल अपने क्लास में पहुँचता है तो वहाँ पे देखता है टीचर को, अपने हैमल सर को देखता है, और हैमल सर से जब पूछता है आने के लिए अंदर, तो हैमल सर बोलते हैं आइए आइए बिल्कुल बैठिए। मतलब एक आ, मतलब जैसे डांट के उसने एक्सपेक्ट किया था कि वो टीचर उसको डांटेंगे, लेकिन उन्होंने डांटा नहीं, उन्होंने उसको आके प्यार से बैठने के लिए कहा, ठीक है। अब वो बैठता है और वो देखता है कि जो मेरे टीचर हैं आज कुछ बदले बदले से लग रहे हैं, मतलब वो ज्यादा ना हंस रहे ना ज्यादा कुछ भी, मतलब थोड़ा सा सैडनेस है उनके चेहरे पे, और तो <coughs> और ऐसा लग रहा है जैसे कि वो जो सर है ना वो मतलब अ, अ, एकदम नए कपड़े पहन के आए हैं, मतलब एकदम नए कपड़े, ग्रीन टाइप का कोट बढ़िया पहना हुआ है उन्होंने, शर्ट बढ़िया पहनी हुई है, कैप भी लगाई उन्होंने स्टाइलिश, मतलब ऐसे कपड़े वो ना दो ही बार दो ही समय पे पहनते हैं, ठीक है, जब कोई मतलब कोई जब फंक्शन होता है या जब प्राइज वितरण होता है तब, है ना, प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन होता है ना तब, तो ऐसे कपड़े वो तभी पहनते थे। तो वो उनको थोड़ा सर उसके ना थोड़ा चेंज चेंज लगते हैं, ठीक है। अब मैं आगे आपको कहानी बताता हूँ, सुनते रहिएगा, समझते रहिएगा, मजा आएगा। अगर क्लास नहीं समझ में आई तो दूसरी बार भी देखिएगा तो जरूर समझ में आ जाएगी। Franz is shocked to know that it is last lesson as he does not know French, ठीक है। अब उसको लास्ट लास्ट जो क्लास होती है, लास्ट जो चैप्टर होता है, लास्ट जो लेसन होता है, उसमें उसको पता चलता है उसको तो फ्रेंच आती ही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे टीचर खड़े भी कर देते हैं, बोलते हैं चलो आज बेटा ये जो हमारा फ्रांज है ना ये पढ़ के बताएगा हमको फ्रेंच। अब ये भी बड़े कॉन्फिडेंटली खड़ा होता है, लेकिन पहले ही अक्षर पे अटक जाता है। तो फिर उसको सर समझाते हैं कि अगर बेटा तुमने फ्रांस नहीं सीखी ना तो एक दिन ऐसा होगा कि ये जो जिले हैं ना हमेशा किसके, जर्मनी के गुलामी में ही रह जाएँगे, ठीक है, या पर्सियन के गुलामी में ही रह जाएँगे, तुम इसे कभी भी आजाद नहीं करा पाओगे, ठीक है। तो ये बोलते हैं। आगे बोलते हैं now suddenly he gets interested in learning it and understand everything taught to on the day. और अचानक वो जो फ्रांज नाम का लड़का होता है उसको समझ में आता है कि यार ये फ्रांज जो है ना, ये जो फ्रेंच भाषा है ना, इसको समझना बहुत ही जरूरी है, और उसको समझ में भी आने लगती है, मतलब जो चीज उसके ऊपर ऊपर जा रही होती है ना उतने दिन से, वो चीज उसको समझ में भी आने लगती है उस दिन से, ठीक है। फिर क्या होता है, he develops an instant liking for the teacher M Hamel and respect him for him sincerity and hard work hard work. अब वो जो है हमेशा जो एम हैमल जो नाम के शिक्षक हैं जो फ्रेंच पढ़ाते हैं, उनसे जो हमारा हीरो है फ्रांज, वो क्या करता है, थोड़ा सा नफरत टाइप का करता है उनसे, लेकिन आज के दिन पर वो उनको बहुत ही चाहने लगा है और उसके मन में उनके लिए बहुत ही ज्यादा क्या है, रिस्पेक्ट आ चुकी है। और मतलब उसको उनके हार्ड वर्क को देख करके, मतलब एम हैमल के हार्ड वर्क को देख के उनके अंदर क्या हो गया, जो फ्रांज के अंदर थोड़ा दिल उसका पसीज गया है। He feels sad at departing from him and is ashamed for not being able to recite the lesson of participle. ठीक है, तो he feels sad, At departing from him and it ashamed for not being able to recite the lesson of participle participles. अब उससे पार्टिसिपल जो चैप्टर है उससे बनता तो है नहीं, इस चीज के लिए वो थोड़ा सा क्या है असेम्ड भी है, मतलब कह सकते हैं आप अम, अम, कैसे क्या कह सकते हैं, मतलब नाखुश या शर्म शर्म टाइप का है उसके अंदर, ठीक है। M. Hamel tells them that they all are at fault of nothing being eager enough to learn, putting it off the next day, the blames himself for not teaching them sincerely. तो यहाँ पे एम हैमल जब उससे बोलते हैं कि तुमसे ये जो फ्रेंच नहीं बनती इसका कारण तुम नहीं हो कि तुम्हारी ये गलती है, गलती किसकी है, ये गलती ना तुम्हारे माँ बाप की है, ठीक है। अच्छा फिर बोलते हैं ये माँ बाप की भी गलती नहीं है, गलती मेरी है कि मैंने तुमको अच्छे से नहीं सिखा पाया, ठीक है। क्यों बोलते हैं? क्योंकि तुम्हारे माँ बाप जो हैं, जो माता पिता हैं, वो तो चले जाते हैं अपने फर्म में काम करने, फार्म में, लेकिन तुम जो है, तुम तो घर में रहते हो, तुम ऑफिस स्कूल आते हो, और मैंने तुमको अच्छा नहीं सिखा पाया, इसमें मेरी गलती है, ऐसा जो शिक्षक है वो बोलते हैं। और ये बात जो है उसके बड़े दिल की गहराइयों तक जाकर लगती है, इसके फ्रांज के। फिर his patriotism is reflected in his praise for the French language as being the most beautiful and most logical language in the world. ठीक है, वो बोलते हैं कि जो फ्रेंच भाषा है ना, ये बहुत ही शानदार, बहुत ही सुंदर भाषा है और बहुत ही ज्यादा तर्कपूर्ण भाषा है, ठीक है। तो, तो मतलब फ्रांस, फ्रांस जो फ्रेंच भाषा है ना, उसको, उसकी ये तारीफ करते हैं और बोलते हैं कि भैया सबको सीखनी चाहिए ये, मतलब जो भी वहां का निवासी है वो। He tells the class or class to guard their language as being close to one one's language in the key to escape from the prison of slavery. ठीक है, और अगर आप अपनी मदर लैंग्वेज को, अगर आप अपनी मातृभाषा को हमेशा पकड़ के चलते हो ना, अ, हमेशा, अ, क्या कहते हैं, अपने बच्चों तक ट्रांसफर करते हो ना, तो निश्चित तौर पर आप कभी भी, कभी भी, अ, आप गुलामी के अंतर्गत नहीं आ सकते, आप गुलामी के अंदर, गुलामी के बंधन में नहीं बच सकते। तो अगर कुछ दिन के लिए गुलामी के बंधन में बच भी गए ना, तो आपकी मातृभाषा आपको ये बताती रहेगी कि आप अभी गुलामी में हैं, आपको क्या करना चाहिए, स्वतंत्रता के लिए लड़ना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारे पोएट बताते हैं। फिर वो बताते हैं, आगे चलते हैं, वो बताते हैं कि, अ, it will help them is getting free uh, from the Germans. They realize the importance of learning their mother tongue and that they have been defeated by the Germans because of their, uh, illiteracy. ठीक है, it will help to getting. देखिए यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इससे उनकी मतलब देशभक्ति झलकती है, ठीक है। मतलब ये समझना है, वह जो क्लास है ना उसको अपनी भाषा की रक्षा करने के लिए कहते हैं कि मतलब तुम्हें अपनी क्लास जो भाषा है तुम्हारी मातृभाषा उसकी रक्षा करो और उसकी गुलामी की जो जेल से बचने के लिए अपनी भाषा की करीब होना महत्वपूर्ण है। मतलब अगर आपको गुलामी में नहीं जाना ना तो अपनी मातृभाषा से जुड़े रहना चाहिए और जर्मनी से मुक्त होने में मदद करेगा। ये जो तुम्हारी ये जो मातृभाषा है ना ये तुम्हें जर्मनी से मुक्त करने में तुम्हें क्या करेगा, मदद करेगा। जो जर्मनी के तुम गुलाम हो गए हो दो जो शहर, वो तुम्हें इस गुलामी से बचाने का क्या करेगा, काम करेगा, ठीक है। फ्रांज फील that, अब यहाँ पे फ्रांज सोचता है it is not possible to take away one's language from a person as it is natural to each being, may it be to be the cow और to the pigeon और French to the Frenchman. मतलब ये ये सोचता है कि ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि कोई भी आ, मतलब भले गुलामी में वो आ जाए लेकिन वो अपनी मातृभाषा उसको नहीं भूलना चाहिए। जैसे ये जो जो ये कबूतर है, ये कबूतर की जो आवाज आ रही है गुटुर गु गुटुर गु की, ठीक है, तो ये जो गुटुर गु की आवाज उसकी आ रही है तो वो अब ये थोड़ी ना उसको पता है कि हम जब जर्मनी के गुलामी में हैं, उसको तो अपनी भाषा बोलनी ही है, ठीक है। तो ये बोलता है कि मतलब फ्रेंच को तो फ्रेंच में बोलना ही चाहिए और वो मतलब शिक्षक से अपने क्या होता है, सहमत होता है, ठीक है। और यहीं पे हमारी जो कहानी है वो खत्म हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पे जो आ, इतने में ही क्या होता है, खिड़की होती है, खिड़की से एक आवाज आ रही होती है जहाँ पे पर्सियन सैनिक जो है उनकी ड्रिल की आवाज है, जैसे वो आ रहे हों, ठीक है। और यहाँ पे जो शिक्षक हैं, जो हेमल सर हैं, वो उस आवाज को सुनते हैं और बोर्ड की तरफ मुड़ते हैं और जितने बड़े अक्षर में हो सकता है उतने बड़े अक्षर में लिखते हैं वाइव लॉ फ्रांस, ठीक है। क्या लिखते हैं, वाइव लॉ फ्रांस। बहुत बड़े अक्षर में नहीं लिखते जैसे बोर्ड में पूरा भर जाए, तो वो बोर्ड में लिखते हैं वाइव लॉ फ्रांस। इसका मतलब होता है लॉन्ग लीव फ्रांस, मतलब तुम जियो हजारों साल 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 के दिन हो एक हजार, फ्रांस तुम बहुत जियो, ऐसा वो लिखते हैं। और इशारों इशारों में बोलते हैं बड़े दुख से कि क्लास खत्म हुई, आप लोग जा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कहानी हमारी समाप्त होती है, ठीक है। तो देवियों सज्जनों, समझ में आया होगा आप लोग को, ऐसी उम्मीद करके मैं चल रहा हूँ। नेक्स्ट क्लास में आप लोग जुड़िए जिसमें हम लोग इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को डिस्कशन करेंगे एग्जाम ओरिएंटेड।